हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair C plus plus programming के इस free सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर बात आज होगी one of the most important topic, that is dynamic memory allocation. What is dynamic memory और why we need a dynamic memory. बहुत ध्यान से इसको समझिएगा, क्योंकि देखिए आप अभी तक आपने जितने प्रोग्राम अभी तक हमने बनाए हैं या जितनी भी programming अभी तक हमने की है, actually we are using static memory. तो यहां पर एक कंफ्यूजन होता है, सर स्टैटिक मेमोरी और डायनेमिक मेमोरी में क्या डिफरेंस है, why we should go for a dynamic memory when we already have an static memory, right. तो चलिए शुरुआत करते हैं यहां पे सबसे पहले स्टैटिक और डायनेमिक मेमोरी के डिफरेंस है, राइट। और यहां पर हम एक बात करेंगे, एक अरे को लेके एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, राइट। तो पहले तो अपन ये समझते हैं स्टैटिक मेमोरी और डायनेमिक मेमोरी में डिफरेंस क्या होता है, राइट। तो यदि आपको याद हो तो मैंने आपको शुरुआत में C plus plus के प्रोग्राम एग्जीक्यूशन की स्टेप्स बताई थी, राइट, कि सबसे पहले हम प्रोग्राम का सोर्स कोड लिखते हैं, ओके, ये सोर्स कोड का एक्सटेंशन डॉट सीपीपी होता है। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम इस प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं, ठीक है। जब ये कंपाइल होता है तो ये मशीन कोड में कन्वर्ट होता है, ओके, और आफ्टर मशीन कोड आपकी फाइल बनती है डॉट ओबीजे फाइल, राइट। और जब इस प्रोग्राम को हम नेक्स्ट स्टेप में रन करते हैं so that your program will displays an output, और ये जो आउटपुट फाइल होती है ये होती है हमारी ईएक्सी फाइल, है ना। ये होता है C++ के प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कि सबसे पहले हम सोर्स कोड लिखेंगे, सोर्स कोड कंपाइल होगा, वो मशीन कोड में कन्वर्ट होगा, फिर हम उसको रन करेंगे, रन करके आउटपुट फाइल होगी जिसको हम ईएक्सी फाइल बोलते हैं। लेकिन हमने ये भी डिस्कस किया था कि इस पूरी प्रोसेस में आपका प्रोग्राम दो एनवायरनमेंट में से होके गुजरता है, ठीक है। अब ये दो एनवायरनमेंट में से होके चलता है मतलब क्या, गुजरता है मतलब क्या, जब एक प्रोग्राम सोर्स कोड से मशीन कोड में कन्वर्ट होता है, ठीक है, एक प्रोग्राम का सोर्स कोड से कंपाइल होके मशीन कोड में कन्वर्ट होना, यह कहलाता है प्रोग्राम का compile time environment. This is called compile time environment, right. लेकिन एक प्रोग्राम का मशीन कोड से रन होके आउटपुट में आना, और जब तक आपका आउटपुट स्क्रीन चल रही है, राइट, यह कहलाता है प्रोग्राम का run time environment. This is called compile time environment and this one is called run time environment, right. तो वो मेमोरी जो इस समय एलोकेट होती है, है ना, एक प्रोग्राम का सोर्स कोड से कंपाइल होकर मशीन कोड में आना, इस समय प्रोग्राम जो मेमोरी एलोकेट करता है ये मेमोरी कहलाती है कंपाइल टाइम मेमोरी। इसी को हम बोलते हैं कंपाइल टाइम मेमोरी, और it is called static memory. ये कहलाती है स्टैटिक मेमोरी, राइट। और एक प्रोग्राम का मशीन कोड से रन होकर आउटपुट में आना, ठीक है, ये कहलाता है रन टाइम एनवायरनमेंट। लेकिन इस समय जो मेमोरी एलोकेट होती है वो कहलाती है रन टाइम मेमोरी, और इसी को हम बोलते हैं dynamic memory. This is basically called dynamic memory. ये कहलाती है dynamic memory, ठीक है, तो प्रोग्राम में दो तरीके की मेमोरी को हम यूज करते हैं। एक स्टैटिक मेमोरी होती है जो फिक्स्ड होती है, जो कंपाइल टाइम पे एलोकेट होती है, जिसकी साइज फिक्स्ड है, और एक रन टाइम मेमोरी जो कि वेरी वेरी मेमोरी है, राइट, वेरिएबल मेमोरी, राइट, कि जिसका एलोकेशन और डी एलोकेशन दोनों प्रोग्रामर के हाथ में होगा। और आप देखिए नाउ अगर हम करंट वर्ल्ड की बात करें so most of the software uses dynamic memory. कहने का मतलब यह है कि जितनी रिक्वायरमेंट है आपकी मेमोरी उतनी ही एलोकेट होना चाहिए, है ना। Why we should go for an unwanted memory, right. और मेमोरी का एलोकेशन और डी एलोकेशन दोनों प्रोग्रामर के हाथ में होगा, राइट। लेकिन अब यहां पर यह क्वेश्चन आता है कि सर ये दो टाइप की मेमोरी इंटरनली कैसे एलोकेट होती है, है ना। क्या बोल रहे हैं कंपाइल टाइम Memory Allocation है जो कि कंपाइलर एलोकेट करता है, no doubt run time memory को भी कंपाइलर ही एलोकेट करता है, but it is run time. ठीक है कि जब आपका प्रोग्राम रन होगा उस समय जो मेमोरी एलोकेट होगी वो कहलाती है रन टाइम मेमोरी और डायनेमिक मेमोरी। अब क्वेश्चन ये है कि सर ये स्टैटिक और डायनेमिक का मतलब क्या है? स्टैटिक का मतलब है फिक्स्ड इन साइज, कि जो भी मेमोरी एलोकेट होगी वो साइज में फिक्स्ड होगी, कि एक बार अगर आपकी मेमोरी एलोकेट हो गई सो दैट इज फिक्स्ड। लेकिन डायनेमिक मेमोरी रन टाइम की वैल्यू पे डिसीजन लेगी कि रन टाइम पे आपने क्या वैल्यू दी है उसके अकॉर्डिंग आपकी मेमोरी एलोकेशन होगा। मैं आपको भी एग्जांपल के साथ समझाता हूं, लेकिन उसके पहले आप एक चीज most of the important concept सुनिएगा। ये जो स्टैटिक मेमोरी है या ये जो डायनेमिक मेमोरी है, इसका एलोकेशन इंटरनली कैसे होता है, राइट। तो एक्चुअली क्या होता है, C++ दो तरीके की मेमोरी को यूज करता है, ठीक है। एक को हम बोलते हैं स्टैक मेमोरी और एक को हम बोलते हैं heap memory. One is called stack memory and second is called heap memory. इसको बहुत ध्यान से सुनना, right. One of the most important question है इंटरव्यू का। C++ जब मेमोरी एलोकेट करता है तो it is uses two type of memory, one is called stack memory and second is called heap memory. अभी स्टैक और हीप में क्या डिफरेंस है? स्टैक मेमोरी वो मेमोरी होती है जब भी आप किसी वेरिएबल को या किसी अरे को किसी फंक्शन में डिक्लेयर करते हैं, है ना। जैसे मैंने मेन में एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया है या मेन में मैंने अरे डिक्लेयर किया है, मेन भी हमारा एक फंक्शन है, राइट। तो वो मेमोरी जो किसी फंक्शन के वेरिएबल के लिए एलोकेट होती है और जो कंपाइल टाइम पे एलोकेट होती है और जिसकी साइज फिक्स्ड है, लाइक स्टैटिक मेमोरी, ये इंटरनली कहां पर होती है? स्टैक में। लेकिन जो रन टाइम मेमोरी होती है, जो Dynamic Memory Allocation होता है, वो कहां पर होता है? हीप में, ठीक है। अब दोनों में डिफरेंस ये है कि यदि आपका वेरिएबल स्टैटिक मेमोरी एलोकेट कर रहा है, स्टैक में मेमोरी एलोकेट कर रहा है, तो उसका स्कोप क्या होगा? उसका स्कोप होगा, जैसे सपोज करो मैंने एक अरे बनाया है ना, अब मैंने अरे डिक्लेयर किया 500 की साइज का, तो अरे तो आपका 500 के साइज का डिक्लेयर हुआ है, राइट। लेकिन आप इसमें कितना डेटा यूज करेंगे वो आप पे डिपेंड करेगा, लेकिन मेमोरी एलोकेशन फिक्स 500 की साइज का हुआ है। पढ़ा है हमने अरे का topic, we know what is array, right. और जब मैंने अरे पढ़ाया था तब भी आपको ये बात बताई थी कि सी और C++ में जब भी हम एक अरे को डिक्लेयर करते हैं, वो जो अरे है वो मेमोरी एलोकेट करता है कंपाइल टाइम पे, and that is an static memory, right. और इसका जो स्कोप होता है वो होता है विद इन अ ब्लॉक।
ये ध्यान से सुनना, राइट, कि जब भी कोई वेरिएबल स्टैक में मेमोरी एलोकेट करेगा या स्टैटिक मेमोरी एलोकेट करेगा तो उसका जो स्कोप होगा वो स्कोप विद इन अ ब्लॉक होगा। With in a block, with in a block का मतलब ये है ब्लॉक खत्म, मेमोरी गॉन। ठीक है, मतलब प्रोग्राम के एंड होने का वेट नहीं होगा या ये वेट नहीं होगा कि यूजर को इस मेमोरी को डिलीट करना है। कंपाइलर क्या करेगा, उस मेमोरी, हम बोलते हैं ना एक वेरिएबल का स्कोप हमेशा लोकल होता है। कहने का मतलब यह है कि मान लो अगर मैंने यहां पर कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया x इक्वल टू सेवेंटी या ये अरे डिक्लेयर किया, क्या मैं इसको मेन के बाहर किसी दूसरे फंक्शन में यूज कर सकता हूं? Can I use this x here? Not possible. ठीक है, मैं x को यहां यूज नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि इंटरनली जो इसने मेमोरी एलोकेट की है वो कहां पे की है? स्टैक में। और जो स्टैक में मेमोरी होती है वो फिक्स्ड इन साइज होती है, और दूसरा इसका स्कोप हमेशा लोकल होता है, विद इन अ ब्लॉक होता है कि ब्लॉक तक ये वेरिएबल मेमोरी एलोकेट करेगा, ब्लॉक खत्म, वेरिएबल मेमोरी से ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। लेकिन जो डायनेमिक मेमोरी जिसकी हम बात कर रहे हैं ना, जो मेमोरी रन टाइम पे एलोकेट हो रही है, ठीक है, कहां गया हमारा रन टाइम, जो मेमोरी रन टाइम पे एलोकेट हो रही है, दिस वन, राइट, ये मेमोरी एलोकेट होती है हिप में। और यदि ये हिप में एलोकेट होगी तो इसका मतलब ये है कि इस मेमोरी को या तो प्रोग्रामर डिलीट करेगा, प्रोग्रामर मतलब जो भी यूजर है, है ना, यूजर को हम, यूजर मतलब प्रोग्रामर है। देखिए आप यूजर और प्रोग्रामर में कंफ्यूजन इसलिए नहीं होना चाहिए, एक डेवलपर के लिए प्रोग्रामर ही यूजर है और एक प्रोग्रामर के लिए एंड यूजर यूजर है। तो मैं कभी यूजर भी बोलता हूं तो आप उसको कंपेयर करिएगा डेवलपर के साथ कि यूजर वो होता है जो किसी की दी हुई सॉफ्टवेयर को यूज करता है। मैं C++ को यूज कर रहा हूं, मेरा सॉफ्टवेयर कोई तीसरा पर्सन यूज करेगा, राइट। तो यूजर मतलब प्रोग्रामर की हम बात कर रहे हैं, तो डेवलपर, आप सॉरी प्रोग्रामर जो मेमोरी एलोकेट करेगा, जिसका एलोकेशन और डी एलोकेशन दोनों प्रोग्रामर के साथ में, राइट, तो वो मेमोरी जो रन टाइम पे एलोकेट होती है और जिसका एलोकेशन और डी एलोकेशन हमारे हाथ में है, ये मेमोरी कहां पर एलोकेट होती है? हिप में। This memory allocated in heap, ये हिप में मेमोरी एलोकेट होगी, राइट, जिसकी अभी हम बात करेंगे। तो ये जो मेमोरी हिप में एलोकेट होगी, this one is not, this one is in stack, ये मेमोरी कहां पर एलोकेट होगी? स्टैक में, राइट। लेकिन जो हिप मेमोरी होती है, लाइक कि यदि मान लो आपने रन टाइम पे कोई मेमोरी एलोकेट किया है तो वो कहां पर एलोकेट होगी? हिप में। डायनेमिक मेमोरी हमेशा कहां पर एलोकेट होती है? हिप में। और ये जो मेमोरी एलोकेशन होगा डायनेमिक मेमोरी का, ये तब तक मेमोरी में रहेगा। दो रीजन है कि या तो इसको डिलीट किया जाए कि जो मेमोरी आपने एलोकेट की है, या तो आप इसका किसी ब्लॉक से कंसर्न नहीं है, ध्यान समझना, इसका किसी ब्लॉक से कंसर्न नहीं है, ये मेमोरी तब तक रहेगी जब तक या तो आप इसको डिलीट ना करें और या फिर आपका प्रोग्राम टर्मिनेट ना हो जाए।
बात समझ में आ रही है कि या तो आप इसको रिमूव करें, राइट, और यदि आपने रिमूव नहीं किया तो ये तब तक रहेगी जब तक आपका प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा। After termination of a program this memory is released. तो हीप मेमोरी और स्टैक मेमोरी में डिफरेंस समझ में आया, क्योंकि इंटरव्यू में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is the difference between stack memory and heap memory. तो स्टैक मेमोरी मतलब the memory which is allocated for the function variables and the heap memory which is allocated by dynamic variables, right. कि जो मेमोरी रन टाइम पे एलोकेट हो रही है वो हीप में एलोकेट होगी, जो कंपाइल टाइम पे एलोकेट होगी, जो फंक्शन वेरिएबल्स के एलोकेट होगी वो स्टैक में होगी। स्टैक मेमोरी का स्कोप लोकल होता है, after completion of the block stack memory automatically release होगी, लेकिन जो हीप मेमोरी होती है उसका स्कोप लोकल नहीं है। ये दो रीजन से दो आ, तब तक मेमोरी में रहेगी जब तक दो कारण है, या तो आप इसको डिलीट ना करें और या फिर आपका प्रोग्राम टर्मिनेट ना हो जाए। बात समझ में आई? तो अब यहां पर हम बात करते हैं कि सर स्टैटिक मेमोरी तो हमने अभी तक काफी प्रोग्राम पढ़े, राइट, और अभी जो एग्जांपल मैंने आपको दिया, आप देखिए मैं फिर से इस अरे पे आता हूं, राइट, कि यदि मान लो मैंने, आपने देखा हम जब भी अरे बनाते हैं, ठीक है, हम क्या करते हैं, हम एक अरे डिक्लेयर करते हैं। हमने अरे लिया 500 का सपोज, राइट। अब इस 500 के अरे में आप मेमोरी एलोकेट आपने डिक्लेयर किया है, अरे की साइज कितनी है 500, तो मेमोरी एलोकेशन तो आपका अरे ऑफ जीरो से लेके अरे ऑफ 499 तक हो गया ना। मतलब आपके प्रोग्राम ने जैसे ही कंपाइलेशन किया उसने आपके लिए एक 500 का अरे बना के दे दिया है। अब इस 500 के अरे में अगर आप यूजर से बोलते हैं कि बॉस एंटर द लिमिट, आपको याद है हमने अरे के हर प्रोग्राम ऐसे ही बनाए हैं, राइट, एंटर द लिमिट. अब इस लिमिट में यदि आपने एन की वैल्यू यूजर से ली है तो ये तो रन टाइम पे ली है, ये मेमोरी आपने रन टाइम पे ली है और अरे का डिक्लेरेशन हम पहले ही कर चुके हैं, तो अरे तो आपका पहले से 500 साइज का डिक्लेयर्ड है। लेकिन अगर आपने रन टाइम पे एन की लिमिट सपोज करिए ली 10, या तो आपने 10 ली, तो आपने क्या किया, इस 500 के अरे में 10 नंबर दिए। What about the remaining 490 memory? ये जो 490 की मेमोरी है it is completely waste, it is completely waste, right. क्यों? क्योंकि मेमोरी एलोकेशन कंपाइल टाइम पे हो चुका है और आपने उस एलोकेटेड मेमोरी में जो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट दिए हैं वो केवल 10 दिए हैं, राइट। दूसरी प्रॉब्लम कि यदि आपने 500 का अरे लिया और आपने 700 लिमिट दे दी, तो या तो आपको याद है हमने इसमें गो टू स्टेटमेंट से चेक लगाया था कि अगर लिमिट 500 को क्रॉस करेगी तो गो टू से वापस जाना है, याद करो अरे के कॉन्सेप्ट। लेकिन अगर वो कंडीशन मैंने नहीं लगाई और अगर मैंने 700 दे दिया तो क्या होगा, कोई एरर नहीं आएगी, क्योंकि C++ में अरे को लेके कोई बाउंड चेकिंग नहीं होती है, कोई एरर नहीं आएगी। और अगर एरर नहीं आई तो आपका प्रोग्राम आपसे बाकायदा 700 एलिमेंट लेगा।
आप चलाइए प्रोग्राम को, लिमिट दीजिए 700, एक लूप लगा के आप n number of element read करिए, वो बाकायदा आपसे 700 एलिमेंट मांग लेगा। उसका रीजन ये है कि बॉस कोई बाउंड चेकिंग हो ही नहीं रही है ना, और बाउंड चेकिंग नहीं हो रही है तो आपसे 500 एलिमेंट तो वारे में रखेगा जो 700 है, और रिमेनिंग 200 वो रखेगा गार्बेज लोकेशन पे। तो ये जो प्रॉब्लम है ये सब स्टैटिक मेमोरी रीजन है कि यदि एक अरे को मैं फिक्स साइज का डिक्लेयर करूंगा तो मेरे लिए दोनों प्रॉब्लम है कि अगर मैंने लिमिट से कम डेटा दिया तो मेमोरी वेस्ट होगी, लिमिट से ज्यादा दिया तो कोई एरर नहीं आएगी, लोकेशन गार्बेज लोकेशन पे डेटा स्टोरेज शुरू हो जाएगा। तो यहां पर हम बात करते हैं डायनेमिक मेमोरी की। हम चाहते हैं कि बॉस ये अरे एग्जैक्ट उतनी ही साइज का बने जितनी हमारी रिक्वायरमेंट। समझना कि हम ये चाहते हैं कि बॉस हमारा अरे रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करे, हमारा अरे डायनेमिक मेमोरी एलोकेट करे, राइट। और उस डायनेमिक मेमोरी का एलोकेशन और डी एलोकेशन दोनों हमारे कंट्रोल में रहे। हम चाहते हैं कि बॉस मुझे इस मेमोरी को यहां तक यूज करना है and then after we no longer required this memory, तो मेरे पास पावर होना चाहिए, मेरे पास एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि मैं उसको डिलीट कर सकूं। तो यदि हमें Dynamic Memory Allocation को यूज करना है in C plus plus, so that यहां पर C++ ने मुझे दो ऑपरेटर दिए हैं, one is new and second is delete. These are the two operator. यदि आप में से कोई C से अवेयर है, if you know the C concept, हालांकि मैं नो डाउट डिफरेंस अभी आगे पढ़ाऊंगा, क्योंकि जनरली क्या होता है C++ जब हम पढ़ते हैं तो we know the C concept है ना, द पीपल वो know the C concept, right. वहां पर Dynamic Memory Allocation अगर आपको याद है तो हम यूज करते थे मेलॉक फंक्शन, है ना, मेलॉक free, है ना, वहां पर था मेलॉक फंक्शन क्योंकि वो फंक्शन ओरिएंटेड programming लैंग्वेज थी, तो वहां पर हमारे पास थे malloc function, free function, if you know realloc function, ठीक है, वहां पर हमारे पास रीएलॉक फंक्शन था, वहां पर हमारे पास सी एलॉक फंक्शन था, राइट। तो ये था सी का कॉन्सेप्ट कि सी में अगर आपको डायनेमिक मेमोरी एलोकेट करना है so that you will go for this function. और अक्सर एक क्वेश्चन अगर आपने रिज्यूमे में दोनों लिखा हुआ है, है ना, जनरली होता है आपने जितना पढ़ा है सब रिज्यूमे में हम लिखते हैं, और जब हम रिज्यूमे में सब लिखते हैं तो हम पूरे पावर दे देते हैं इंटरव्यूअर को कि सर पूछो आप, तो फिर अब आपने लिखा C, C plus plus, Java for example, right, तो बाकायदा आपने उसको एक क्वेश्चन का मौका दिया है क्योंकि उसको पता है आपने सी भी पढ़ा है और आपने C++ भी पढ़ा है, और अगर आपने दोनों पढ़ा है तो बेटा बता मेलॉक और न्यू में क्या डिफरेंस है, बेटा बताओ free और डिलीट में क्या डिफरेंस है, राइट। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इफ योर रिज्यूमे सेज आपने सी भी पढ़ा है और आपने C++ भी पढ़ा है, और अगर आपने जावा भी पढ़ा है तो न्यू वहां भी होता है, वो आगे की बात है। लेकिन इसीलिए मैं अक्सर बोलता हूं रिज्यूमे में वही लिखो जो आपने पढ़ा है। हाँ पढ़ा है तो बिल्कुल लिखो, और अभी हम भी डिफरेंस पढ़ेंगे, राइट, कि मेलॉक और न्यू में क्या डिफरेंस है।
free और डिलीट में क्या डिफरेंस है, राइट। लेकिन अभी थोड़ा सा टाइम है, ठीक, लेकिन पहले उसके हमें यह समझना पड़ेगा कि यदि मुझे रन टाइम मेमोरी एलोकेशन करना है, यदि मुझे डायनेमिक मेमोरी एलोकेट करना है, so how new operator help us to allocate the dynamic memory और how delete is used to release the dynamic memory, right. तो यहां पर आपको I hope अभी तक आपको पहले स्टेप में यह समझ में आया होगा कि स्टैटिक और डायनेमिक मेमोरी होती क्या है, स्टैक मेमोरी और हीप मेमोरी में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अगर आप कंपाइल टाइम मेमोरी एलोकेट को अभी तक यूज कर रहे थे, then why we should go for a dynamic memory allocation. New delete क्या है, this are the operator. ये ध्यान रखना कि new and delete are operator in C plus plus file, this are the function. ये C++ में फंक्शन है, right, by new and delete are operator, right. लेकिन अब यहां पर भी आप देखिए एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, हम C++ को डे वन से पढ़ रहे हैं, ऑब्वियसली बात है पढ़ ही रहे हैं सर। तो आपने देखा मैंने C++ आपको दो तरीके से बताई है, एक प्रोसीजर ओरिएंटेड थॉट से और एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड थॉट से, क्योंकि C++ दोनों तरीके की programming सपोर्ट करता है, राइट। C++ में हमें यह कभी नहीं बोला जाता है कि आपको क्लास लिखना ही पड़ेगी, आपको ऑब्जेक्ट बनाना ही पड़ेगा, या आपको कंस्ट्रक्टर लिखना ही पड़ेगा, या आपको डिस्ट्रक्टर बनाना ही पड़ेगा, है ना। लेकिन चूंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming लैंग्वेज है तो हमारा thought process generally object oriented रहा है अभी तक हमने प्रीवियस। लेकिन शुरुआत के अगर आप लेक्चर देखें तो मैंने बिना क्लास ऑब्जेक्ट के भी आपको C++ में कोड लिखना बताया है, ठीक है। तो वैसे ही अभी जब हम Dynamic Memory Allocation की बात करेंगे तो दो तरीके से देखेंगे, नो डाउट ऑपरेटर वही यूज होगा, एक प्रोसीजर ओरिएंटेड थॉट से और दूसरा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड थॉट से, राइट। प्रोसीजर ओरिएंटेड थॉट से जब हम बात करेंगे, ऐसे ही आपको याद है मैंने टेम्पलेट में भी ये बात बोली थी आपको, सेम कॉन्सेप्ट मैंने टेम्पलेट में भी कहा था आपको कि टेम्पलेट programming भी हम C++ में दो तरीके से पढ़ते हैं। उसका रीजन यह है कि लैंग्वेज क्या है, it is C with object oriented programming, और अगर इसमें C है और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी है, दोनों है, तो ऑब्वियसली बात है मैं C के थॉट से भी कोड लिख सकता हूं, मैं C++ के थॉट से भी कोड लिख सकता हूं, मैं बिना क्लास और ऑब्जेक्ट के भी कोड लिख सकता हूं, मैं विदाउट सॉरी क्लासेस और ऑब्जेक्ट के साथ भी कोड लिख सकता हूं, and without classes also possible. तो यहां भी अभी हम जब Dynamic Memory Allocation देखेंगे तो एक देखेंगे प्रोसीजर ओरिएंटेड थॉट से, जहां कोई क्लास नहीं होगी, कोई ऑब्जेक्ट नहीं होगा, बट हम Dynamic Memory Allocation करेंगे। लेकिन एक होगा हमारा dynamic memory allocation using object oriented programming thought, जहां पर हम एग्जैक्टली बात करेंगे कंस्ट्रक्टर जिसका काम एलोकेशन करना होता है, पढ़ा है हमने, constructor are the special function which is basically used to initialize the data member. हमने पढ़ा destructor are the special member which is used to deinitialize the data member. तो डायनेमिक मेमोरी में आपको एग्जैक्ट यूटिलिटी समझ में आएगी कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर की।
राइट। तो पहली स्टेप में हम प्रोसीजर ओरिएंटेड थॉट देखेंगे, सेकंड स्टेप में हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड थॉट देखेंगे। लेकिन यहां तक पहले हमने अभी ये समझा स्टैटिक और डायनेमिक मेमोरी में क्या डिफरेंस होता है, what do mean by static memory, what do mean by dynamic memory, compile time memory, run time memory, stack memory, heap memory. तो यहां तक आई होप अभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और कंटिन्यू करेंगे इसी टॉपिक को और बात करेंगे कि किस तरीके से हम न्यू और डिलीट को यूज करके Dynamic Memory Allocation के कॉन्सेप्ट देखेंगे। ठीक है, तो चलिए करते हैं मुलाकात। और आई होप वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं यार, तो प्लीज शेयर करिए दोस्तों के साथ, लाइक करिए वीडियो को और बने रहिए इस कोर्स में। और मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.